वित मंत्रा लेके महत्पुना देश, पांचवे और छटे वेतनाई के तहट सेलरी और पेंशन प्राप्त कर रहे केंद्री करमचारियों, पेंशन भूगियों और ओटोनॉमस के करमचारियों और पेंशन भूगियों को एक जिनवरी 2022 से दिया जाएगा इतना फिश्दी महें महेंगाई भत्ता और महेंगाई रात जी हां दोस्तों पहले आपर चर्चा कर लेते हैं, पांचवे वेतनाई के तहट सेलरी और पेंशन प्राप्त कर रहे हैं, पेंशन भूगियों और सरकारी करमचारियों को मिलने वाले महेंगाई भत्ते के बारे में, साथ अप्रेश 2022 क पांचवे वेतनाई के अमसार अपनी सेलरी और पेंशन ड्रॉग कर रहे हैं, उन्हें एक जनवरी 2022 से उनकी बेसिक पे और पेंशन का 381 फिश्दी महेंगाई भत्ता और महेंगाई रात दिया जाएगा, उन्हें मौजुदा समय में मिल रहा है 378 फिश्दी महेंगाई भत तो उसे अब बढ़ाकर जनवरी 2022 से 381 फिश्दी कर दिया गया है, तो इस तरीकी से पांचवे वेतनाई के तहट सेलरी और पेंशन प्राप्त कर रहे करमचारियों और पेंशन बोग्यों के महेंगाई भत्ते में काफी अच्छी कासी बोड़ोत्री हाँ पर हो चुकी है, उन्हें 381 फिश्दी महेंगाई भत्ता दिया जाएगा जनवरी 2022 से, उसके बाद में यहाँ पर देखते हैं, छटे वेतनाई के तहट सेलरी और पेंशन प्राप्त कर रहे केंद्री करमचारियों और पेंशन बोग्यों को जनवरी 2022 से मिलने वाले महेंगाई भत्ते और महे पेंशन बोग्यों को एक जनवरी 2022 से उनकी बेसिक पे के 203 फिश्दी के बराबर महेंगाई बत्ता और महेंगाई रात दिया जाएगा यानिकि इनके महेंगाई बत्ते में यह वालबब 7 फिश्दी की बड़तरी केंसरकार के द्वारा जनवरी 2022 से कर दी गई है और इसके अलावा आदिस में ये भी कहा गया है कि बड़े वे मेंगई बत्ते और मेंगई रात का बुगतान अप्रिल महीने के सेलरी और पेंचन के साथ में किया जाएगा साथ महीं पिछले तीन महीने का जो एरियर है उसका भुकतान भी करमचारियों और पैंसन भोगियों को किया जाएगा तो इस तरह के से दो महतपों और ताज अपडेट लाकों सरकारी करमचारियों और पैंसन भोगियों के लिए तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही जनकर अच्छी लगी होगी, उम्मीद करते हैं वीडियो को लाइक और सेर करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर लें और एक यूजफुल अपडेट सबसे पहले देखने के लिए